Hello friends, welcome to maths world, doctor Sonendra Gupta online maths class. Dear friend, जैसे कि आप जानते हैं कि मैं आपको जून 2024 में Mathematics-1 का जो पेपर हुआ था उसके पेपर का सॉल्यूशन सॉल्व करा रहा हूं, जिसमें अभी तक हम क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व कर चुके हैं। आज हम बात करें क्वेश्चन नंबर 3 के बारे में। इसमें जो क्वेश्चन नंबर 3 का जो फर्स्ट पार्ट पूछा गया था वो पहली बार पूछा गया था, जो इससे पहले आज तक क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपको फर्दर नोटिफिकेशन मिलता रहे। और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना, क्योंकि वीडियो को आप लाइक करने में आपको लगता है केवल एक सेकंड, लेकिन हमको इससे मिलता है बहुत मोटिवेशन। आइए स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन नंबर 3 को हम समझ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 क्या था और ये किस यूनिट से पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर 3 का अगर आप पहला पार्ट देखेंगे, ये आपको ऐसा दिखाई देगा कि ये क्वेश्चन जो है आपको पहली बार आपको किसी भी पेपर में दिखाई दिया है। इसमें बोला गया है कि show that the sequence x to the power n where mod x is less than 1 converges to l, यानी कि हमें बताना है कि हमारे पास ये जो सीक्वेंस xn जो है आपकी कन्वर्ज होती है जीरो की ओर, यानी कि इसकी लिमिट होती है जीरो यदि हमारे पास मॉड x जो है लेस देन 1 होता है। अब कैसे क्वेश्चन सॉल्व किया गया वो बात की बात है। इसी का सेकंड पार्ट अगर हम देखें, इसका सेकंड पार्ट था find the Fourier series for the function f of x equal to x sine x, जबकि लिमिट आपको दे रखी है माइनस पाई से प्लस पाई। अब देखिए, इन दोनों क्वेश्चन को सॉल्व हम तभी कर पाएंगे जब हमें आपको प्रीवियसली इन क्वेश्चंस की नॉलेज होगी, अदरवाइज ये क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं होंगे। यहाँ पर मेरा काम केवल इतना है कि मैं आपको इतना समझा सकूं ये क्वेश्चन किस प्रकार से सॉल्व किए जाने चाहिए थे, जिससे कि आपको एग्जाम में ज्यादा से ज्यादा मार्क्स मिल सकते थे। तो आइए आगे बढ़ते हैं कि ये क्वेश्चन किस प्रकार सॉल्व किए जाते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन जो हमारे सामने है, show that the sequence xn where mod x is less than 1 converges to l, यानी कि हमारा मतलब ये हुआ कि अगर हम इसको प्रूफ करना चाहते हैं तो हमारा काम ये है कि हम ये बताना चाहते हैं कि लिमिट अगर हमारे पास अगर n tends to infinity होगी तो हमारे पास x to the power n में अगर मैं लिमिट लगाऊं तो वो वैल्यू मुझे जीरो मिलेगी, लेकिन ये तभी संभव है जब मॉड x जो होगा वो लेस देन 1 होगा। ठीक है, यानी कि मॉड x greater than 1 पे हमें कंडीशन हमें मिले या नहीं मिले इसकी कोई गारंटी नहीं। अब देखिए, इस क्वेश्चन को हम तभी सॉल्व कर सकते हैं जब हमें मैथमेटिकली यानी कि प्योर इसकी डेफिनेशन जो होती है लिमिट की वो हमें पता होना चाहिए। अगर हमें इसकी डेफिनेशन अगर हमें याद है या हम वो डेफिनेशन समझ सकते हैं तभी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। यहाँ पर मैं कोशिश करूंगा कि इस क्वेश्चन में आपको मैं समझा सकूं। देखिए, we know that by the definition of convergency of sequence, किसी भी सीक्वेंस की जो कन्वर्जेंसी होती है उसको डिफाइन किस प्रकार से किया जाता है। उसमें ऐसा बोला जाता है a sequence a n converges to a limit L if for every epsilon greater than 0 there exists an integer n such that mod of a n minus l less than epsilon for all n greater than equal to n। यानी कि कहने का मतलब यह है कि कोई सीक्वेंस a n है जिसकी लिमिट l होती है, यदि उसके करस्पॉन्डिंग में कोई मेरे पास एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो के लिए कोई नंबर, कोई इंटीजर n इस प्रकार से हो जो इस रूल को फॉलो करता हो, ये हमारा काम है। तो अब ये हम किस प्रकार से करेंगे ये मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ। तो सबसे पहले हमारी सीक्वेंस क्या दे रखी है, x to the power n, ठीक है। अब इसको हम डेफिनेशन के अंदर लगाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो for the sequence xn we need to show that every epsilon greater than zero there exist integer n such that mod of xn minus zero। क्यों मैंने xn minus zero बोला हुआ है? क्योंकि मेरे को बोला हुआ है कि ये l जो दिया हुआ है वो मुझे जीरो दे रखा है for all n greater than equal to zero, n greater than equal to n, ऐसा हमें यहाँ पर प्रूफ करना, ये हमारा टारगेट है। ये हमें ये प्रूफ करने की हम कोशिश करेंगे कि ये चीज हमारे पास आ जाए, ठीक है। अब लॉजिकली समझिए, मान लेते कि हमारे पास दिया है कि मॉड एक्स हमें दिया हुआ है लेस देन वन, तो इस लॉजिक को यूज करते हुए अगर हम ध्यान से देखें, अगर मैं x की पावर n को यानी कि x की पावर को अगर मैं इंक्रीज करता जाऊं तो एक समय मेरे पास ऐसा आएगा कि xn जो है कन्वर्ज करेगा जीरो की ओर, और हमारे पास इसके कोरस्पॉन्डिंग में हमारे पास ये तब होगा जब n हमारे पास इंक्रीज होता जाए। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि हमारे पास x to the power one, x to the power two, x to the power three क्या होगा, धीरे धीरे मूव करेगी हमारे पास टूवर्ड्स जीरो, ठीक है, टूवर्ड्स हमारे जीरो इंक्रीज, लेकिन अभी हम ये नहीं कह सकते कि टूवर्ड्स जीरो होगी। तो अगर ये टूवर्ड्स जीरो होती है तो ऐसी कंडीशन में हम ये कह सकते हैं कि अगर mod x less than one है, ध्यान समझिएगा, मॉड x less than one है, अगर मैं इसकी पावर को अगर n increase करता हूं तो ये हमारे पास जीरो की तरफ अप्रोच करेगी यदि n tends to infinity, यानी कि अगर n infinity की तरफ अप्रोच करता हो, ठीक है। अब हमारा काम ये है कि हमें ढूंढना है कि ये एक्चुअली n मेरे पास क्या होगा, ये n मेरे पास क्या होगा। तो मैंने यहाँ पे लॉजिक किया, given epsilon greater than zero we need to find an integer n। हम n का मान ढूंढेंगे, इस प्रकार से ढूंढेंगे कि मॉड xn जो हो वो हमारे पास लेस देन एप्सिलॉन बन जाए। तो अब हम करते क्या है यहाँ पर, क्योंकि मॉड x जो है लेस देन वन है तो हम बोलते हैं कि मेरे पास कोई एक नंबर है एप्सिलॉन जो जीरो और वन के बीच में है। क्या है, जीरो और वन के बीच में, इस प्रकार से है कि इसमें अगर इस मॉड एक्स को अगर मैं सॉल्व करूं तो मुझे ये क्यू मिले हमारे पास, क्या मिले, क्यू। यानी कि अगर मैं इस x की पावर को n को इंक्रीज करूंगा तो मेरे पास q की पावर n भी इंक्रीज होगी, है ना, इस प्रकार से होगी। तो अब हमने बोला चूंकि हमारे पास xn जो है लेस देन एप्सिलॉन है तो इसका मतलब qn भी हमारे पास लेस देन एप्सिलॉन होगा। ध्यान दीजिएगा, हमने क्या करा है कि xn की जगह हमने qn लिखा हुआ और xn क्या है हमारे पास लेस देन एप्सिलॉन है। अब हमने दोनों तरफ इसका नेचुरल लॉग हमने ले लिया, तो नेचुरल लॉग ले लिया तो लॉग q की power n less than log epsilon होगा।
इस n को हम यहाँ पर फॉर्मूले से उतार देंगे तो n log p sorry n log q less than epsilon हो जाएगा। अब हम जानते हैं कि हमारे पास q की वैल्यू जो है जीरो से वन के बीच में, तो डेफिनेटली log q जो होगा वो लेस देन जीरो ही होगा। तो हम क्या करते हैं, log q को हम यहाँ पर डिवाइड कर देते हैं। तो log q को अगर मैं डिवाइड करूंगा तो मेरे पास क्या होगा, n जो होगा वो greater than log in epsilon upon log q हो जाएगा। अब देखो ये जो मेरे पास मैंने ढूंढा हुआ है यही वास्तव में मेरे पास कैपिटल N है। क्या है, यही मेरे पास कैपिटल N है। तो मैंने बोला let n be an integer greater than log epsilon upon log q then for all n greater than equal to n। यानी कि हमारे पास अगर n मेरे पास कोई इंटीजर है जो कि ग्रेटर देन है इस नंबर से, तो ऐसा तभी होगा जब n greater than equal to n होगा। क्योंकि अब मैंने उस नंबर n को मैंने यहाँ पर फाइंड आउट कर लिया है, तो qn जो कि मेरे पास लेस देन एप्सिलॉन है, तो मॉड xn हमारे पास लेस देन एप्सिलॉन हो गया। तो अब हम ये कह सकते हैं कि भाई for every epsilon greater than zero we can find an integer n such that for all n greater than equal to n such that mod xn less than zero, यानी कि mod xn minus zero less than epsilon, जो कि मुझे फाइंड आउट करना था, जहां पर हमारे पास जो वैल्यू है वो मेरे पास सीक्वेंस xn जो है कन्वर्स टू जीरो कहलाएगी। तो ये क्वेश्चन ऐसा क्वेश्चन था जो अभी तक एग्जाम में नहीं पूछा गया था, ना ही हमारे पास किसी बुक में ये क्वेश्चन सॉल्व करके दिया हुआ है या किसी भी क्वेश्चन बैंक में हमें क्वेश्चन सॉल्व किया गया है। तो ये पहला क्वेश्चन था जो हमें थोड़ा सा हमें लगा कि भाई हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे। तो यहाँ पर मेरा पर्पस ये था कि इस क्वेश्चन को हम किस प्रकार से अटेंड करना चाहिए था, किस प्रकार से सॉल्व करना चाहिए था, वो मैंने आपको यहाँ पर बताया। आइए इसी का सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। Find the Fourier series for the function f of x equal to x sin x, जबकि लिमिट जो दी है x वो माइनस पाई से प्लस पाई के बीच में दी हुई है। क्योंकि क्वेश्चन में हमें साफ साफ दिखाई दे रहा है कि क्वेश्चन जो है हमारा फोरियर सीरीज का है, यानी कि फोरियर सीरीज बोला गया, इसका मतलब ये है कि हमारा क्वेश्चन जो है full range Fourier series का कहलाएगा। क्योंकि क्वेश्चन हमारा full range Fourier series का कहलाएगा तो हमें यहाँ पर निकालनी पड़ेगी एल की वैल्यू। तो इस 2L को निकालने का तरीका होता है कि अपर में से अगर मैं लोअर को माइनस कर देता हूं, यानी कि पाई माइनस पाई कर दूंगा तो मेरे पास मिलेगा 2L equal to पाई। क्या मिलेगा, 2L equal to पाई मिलेगा, जिससे मेरे पास 2 से 2 कैंसिल होगा तो मुझे L equal to पाई मिल जाएगा। अब मेरे पास जो फोरियर सीरीज का जो जनरल फॉर्मूला होता है पीरियड 2L के लिए, वो होता है f of x equal to a zero by two plus summation n equal to one से infinity a n cos n pi x upon L plus b n sine n pi x upon L। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि मैंने क्वेश्चन में L की वैल्यू को पाई निकाला हुआ है। हम जैसे ही इस वैल्यू की जगह हम अगर हम पाई रखते हैं तो पाई से पाई हमारा कैंसिल हो जाता है, तो हमारा फॉर्मूला बन जाएगा f of x equal to a zero by two summation n equal to one से infinity a n cos n x और b n sine n x। अब हमारा काम ये है कि हमें ए जीरो, ए एन और बी एन की वैल्यू को इवेल्युएट करना है।
अब ए जीरो का फॉर्मूला होता है one upon pi minus pi to plus pi f of x d x. अब क्वेश्चन में हमारे पास एफ ऑफ एक्स की जो वैल्यू दे रखी है वो एक्स साइन एक्स दे रखी है। अब आपको यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है, जब भी अगर हमारे पास क्वेश्चन में लिमिट माइनस से प्लस पाई हो तो हम ई फंक्शन की इवन और ऑड के बारे में बात करते हैं। क्या करते हैं? ई फंक्शन के इवन और ऑड के बारे में बात करते हैं। हम जानते हैं साफ साफ ये हमारे पास एक्स साइन एक्स जो है एक हमारे पास इवन फंक्शन कहलाता है। क्या कहलाता है? इवन फंक्शन कहलाता है। क्यों कहलाता है इवन फंक्शन? क्योंकि हम साफ साफ देख सकते हैं कि अगर मैं x की जगह माइनस एक्स रखूंगा तो मुझे मिलेगा एफ ऑफ एक्स। तो ऐसी कंडीशन में हमारे पास ये इवन फंक्शन की कंडीशन आ गई। चूंकि हमारा फंक्शन इवन है तो ऐसी कंडीशन में हमारे पास टू मल्टीप्लाई में आ जाएगा और लिमिट जीरो से पाई बन जाएगी। तो हो गए हमारे पास two upon pi zero to pi x sine x. अब हमको यहाँ पर इसको इंटीग्रेट करना है, तो यहाँ पर हम u into we का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। जब भी u into we का फॉर्मूला अगर हमें अप्लाई करना है तो u हमेशा जो होता है वो x to the power n होता है और v जो होता है वो रिमेनिंग टर्म होती है, यानी कि वो हमारे पास sin x हो सकती है, cos x हो सकती है, e to the power x हो सकती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैंने लिखा है u v one minus u dash v two. देखो v1 का मैं यहाँ पर मेरे पास मीनिंग ये है कि मैं करूंगा इंटीग्रल ऑफ v। क्या करूंगा? Integral of v। U dash का मतलब मेरे पास है डिफरेंशियल में करूंगा u का। अगर मैं v2 लेता हूं तो v2 का मतलब होता है कि मैं v1 का इंटीग्रल करूंगा। तो ऐसे करके हमें ये तब तक ये इंटीग्रल फॉलो करना है जब तक कि आपका सॉल्यूशन जीरो ना बन जाए। अब हमने क्या करा कि x को ले लिया हमने u और sin को ले लिया हमने v। तो अब इस रूल को हम यहाँ पर फॉलो करेंगे तो क्या होगा, x sin x का इंटीग्रल हो गया माइनस cos x, x का डिफरेंशियल हो गया वन और मेरे पास माइनस cos x का इंटीग्रल हो गया माइनस sin x। अब जैसे मैं लिमिट यहाँ पर रखूंगा तो मेरे को मिलेगा भाई यहाँ पर क्या, पाई ऑफ माइनस पाई, यानी कि मैं जैसे इस पाई को रखूंगा तो cos पाई की वैल्यू माइनस वन होती है, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और साइन पाई होता है जीरो, तो मेरे को मिलेगा pi plus zero minus zero plus zero. तो जैसे मैं पाई से पाई कैंसिल करूंगा तो मेरे पास ए जीरो की वैल्यू आ जाएगी टू। I hope आपको यहां तक समझ में आ गया होगा। अब हम निकालेंगे ए एन। तो ए एन का फॉर्मूला होता है one upon pi minus pi to plus pi f of x cos n x. अब एफ ऑफ एक्स क्या था मेरे पास, एक्स साइन एक्स था। मैंने यहाँ पर टू का मल्टीप्लाई और टू का डिवाइड किया। क्या किया मैंने यहाँ पर, टू का मल्टीप्लाई और टू का डिवाइड किया। अब जैसे मैं टू का मल्टीप्लाई और टू का डिवाइड करूंगा तो यहाँ पर मेरा फॉर्मूला लगेगा two cos A cos B, यानी क्या लगेगा मेरे पास two cos A sine B, और टू कॉस साइन बी का फॉर्मूला होता है sine A plus B minus sine A minus B. इस लॉजिक को मैं फॉलो करूंगा तो यहाँ पर टू अपना छूटा हुआ है तो टू को हम यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेते हैं।
ठीक है। अब आप ध्यान दीजिएगा, आपने देखिए क्योंकि हमारे पास फंक्शन इवन और ऑड वाली फिर से यहाँ पर बात हो गई, कोई कहेगा पूरे फंक्शन को अगर हम ध्यान से देखें, अब मैंने यहाँ पर रूल लगाया x sine n plus one minus x sine n minus one, दो इस पूरे को हम यहाँ पर मान लेते हैं v और यहाँ पर x को मान लेते हैं u, और फिर इसमें हम लगा देते हैं u into we का इंटीग्रेशन बाय पार्ट का फॉर्मूला। तो क्या मिलेगा हमें, x minus cos n n plus one upon x plus cos n minus one upon n minus one, इस x का डिफरेंशियल जो होगा वो वन होगा और cos n plus one का इंटीग्रल मेरे पास माइनस हो या साइन हो जाएगा और इसी प्रकार इस cos n minus one का इस तरह से वैल्यू आएगी। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर अपर और लोअर लिमिट रखते हैं। तो जैसे हमने अपर लिमिट रखी तो क्या मिलेगा, pi minus cos n pi plus pi upon n plus one plus cos n pi minus pi upon n minus one minus minus sine n pi plus pi upon n plus one का whole square plus sine n pi minus pi upon n minus one का होल स्क्वायर। जीरो पुट करूंगा तो ये वैल्यू भी मेरे पास जीरो हो जाएगी और ये वैल्यू भी जीरो हो जाएगी। क्यों हो जाएगी, ये वैल्यू हो जाएगी x के कारण जीरो और ये वैल्यू हो जाएगी साइन के कारण जीरो। अब बात करते हैं ये वैल्यू क्या होंगी। तो देखो भाई फॉर्मूला देखो ध्यान से आप, यहाँ पर cos n pi one minus n minus one होगा तो मेरे पास इस n से ये n cancel हो रहा है तो माइनस टू हो गया, तो minus two upon n square minus one. हम साफ साफ देख सकते हैं कि इसमें n इक्वल टू वन रखने पर ये रिजल्ट वैलिड नहीं है। तो n इक्वल टू वन चूंकि हम यहाँ नहीं रख सकते हैं तो ऐसी कंडीशन में n इक्वल टू वन वाली वैल्यू को मुझे अलग से निकालना होगा। तो अब इस अलग से कैसे निकालेंगे, तो देखो ध्यान से देखिएगा, मैंने यहाँ पर यहाँ पर इक्वेशन नंबर टू बनाई है। क्या बनाई है, इक्वेशन नंबर टू बनाई है। अगर मैं यहाँ पर n की वैल्यू को अगर मैं वन रख दूं तो ये वाला पोर्शन हो जाएगा मेरे पास जीरो। क्या हो जाएगा, जीरो में कन्वर्ट हो जाएगा। तो मेरे पास बचेगा केवल x into sine n plus one, यानी कि n की जगह वन रखा तो साइन टू एक्स हो जाएगा। तो ये मेरे पास हो गया x sin two x। यहाँ पर फिर से इस x को मैं यहाँ पर ले लेता हूँ u और इस साइन को ले लेता हूँ यहाँ पर v। X minus cos two x upon two minus one minus sine two x upon two, pi put करेंगे तो cos टू पाई की वैल्यू जो होती है वो प्लस वन होती है, तो मेरे पास मिल जाएगा माइनस पाई अपॉन टू। इसी प्रकार साइन टू पाई की वैल्यू होती है जीरो, जीरो पे दोनों वैल्यू जीरो मिलेगी, टू पाई से पाई कैंसिल होगा तो आपको आंसर मिलेगा ए वन की वैल्यू मिलेगी माइनस वन बाई टू। अब हम बी एन निकालेंगे तो बी एन हमारे पास आ गया one upon pi minus pi से plus pi f of x sine n x, और यहाँ पर मेरे पास एक्स साइन एन एक्स रखा गया, तो ये पूरा टर्म जो है मेरे पास है ऑड। चूंकि मेरा फंक्शन ऑड है तो ऐसी कंडीशन में हमारा ये इंटीग्रल हो जाएगा जीरो। अब हम क्या करेंगे, जो मेरे पास फोरियर सीरीज लिखी थी उस फोरियर सीरीज में हम यहाँ पर n इक्वल टू वन और n इक्वल टू वन वाली टर्म को हम यहाँ पर अलग से लिख देंगे, तो हमारा फॉर्मूला जो बन जाएगा तो फॉर्मूला हमारे पास आ जाएगा F of x equal to a zero by two plus a one cos x plus n equal to one two से infinity a n cos n x plus b one sine x plus n upon two b n sine x. देखो ये वाला वैल्यू तो भाई मेरे पास जीरो हो गया और ये वाला वैल्यू भी मेरे पास क्या हो गया, जीरो बन गया, तो मेरे पास हो गया वन। अब देखिए जो ए वन की वैल्यू थी वो मेरे पास क्या थी, माइनस वन बाई टू, तो मैंने माइनस वन बाई टू निकाल लिया। इसी प्रकार जो ए एन की वैल्यू थी वो मेरे पास क्या थी, minus two minus one to the power n square minus one, तो मैंने वो वैल्यू यहाँ पर रख दी, तो मेरे पास हो गया minus two n equal to one से infinity minus one to the power n n square minus one cos n x. तो इस प्रकार से अगर आप ये क्वेश्चन फोर ईयर सीरीज का अगर आपने अटेंड किया होगा तो आप समझ जाइए कि आपको कितने नंबर मिल सकते हैं। अब आपके मन में दो तीन सवाल यहाँ पर उठेंगे, सर अगर यहाँ पर हमारे पास कुछ पार्ट गलत हो गया तो क्या होगा। देखिए अगर ये क्वेश्चन हमारा सेवन मार्क्स का है जैसे कि एग्जाम में पूछा गया था, अगर आप ए जीरो की वैल्यू अगर आप सही निकाल लेते हैं तो आपको टू मार्क्स मिलेंगे। अगर आप ए एन की वैल्यू को सही निकाल लेंगे तो आपको यहाँ पे थ्री एन मतलब थ्री मिलेंगे, और अगर आप बी एन की वैल्यू को अगर आप सही निकाल लेंगे तो आपको वन मार्क्स मिलेंगे, और लास्ट में जो अपना आंसर लिख देंगे तो उससे आपको एक मार्क्स और मिल जाएंगे। तो ऐसे करके आपको सेवन मार्क्स डिवाइड किए जाएंगे। तो अब आपके ऊपर डिपेंड करता है क्या आपने ए जीरो सही निकाला है, क्या आपने ए एन सही निकाला है कि बी एन सही निकाला है। अगर आपने सारा सब कुछ निकाला तो सेवन मार्क्स मिल जाएंगे, अदरवाइज आपको इस प्रकार से मार्क्स स्प्लिट करके दे दी जाएंगे। तो डियर फ्रेंड्स, आपको मेरे वीडियो लेक्चर कैसे लग रहे हैं, क्या मेरे वीडियो लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल है कि नहीं, मुझे लेक्चर के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और क्या आप ऐसे और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मुझे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो thank you for watching my channel doctor Sonendra Gupta, thank you so much.